हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं जो अगला टी ट्वेंटी का मैच आज खेला जाएगा GAM vs NIG के बीच में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों की पूरी इंफॉर्मेशन आज शेयर करने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन से ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा, यहाँ का पिच कंडीशन क्या है, कौन सा प्लेयर ओपन करेंगे, सारे डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना सारे इन्फॉर्मेशन के लिए, और दोस्तों मोटिवेशन के लिए, सपोर्ट के लिए वीडियो को एक बार लाइक से स्टार्ट जरूर करना। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। इस वीडियो के नीचे दोस्तों आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है दोस्तों, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना दोस्तों, ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का दोस्तों आपको जानकारी इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों हमें सपोर्ट जरूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। दोस्तों यहाँ पे ना आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। देखो इस ग्रुप में ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम यहीं पे मिलेगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो, इसलिए एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे दोस्तों मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ये जो मुकाबला है ये आपको शाम पाँच पंद्रह में ये मुकाबला आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों वेन्यू की बात करते हैं तो ये integrated polytechnic educational centre Kigali ground पे ये मुकाबला होगा। और यहाँ का पिच रिपोर्ट की बात करते हैं दोस्तों तो जिस प्रकार के मैचेस अभी तक हुए हैं रिसेंट, अगर आप कुछ स्कोर्स देखेंगे इस ग्राउंड पे तो मतलब आपको 130 150 के आसपास एक एवरेज स्कोर आपको देखने को मिल जाएगा इस ग्राउंड पे भी, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। बाकी सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे गैम्बिया के टीम के बारे में। तो इस टीम ने दोस्तों अभी तक एक मैचेस खेल चुका है, ठीक है, जो कि पहला मुकाबला 122 का टारगेट इन्होंने सेट करा था, लेकिन इनके ओपोनेंट्स टीम 17 ओवर दो गेंदों पे इस रन को चेस कर लिया और पहला ही जो मुकाबला है गैम्बिया की टीम विन करते हुए आए हैं। वहीं अगर यहाँ गैम्बिया की टीम लॉस करते हुए आए हैं पहला मुकाबला, सॉरी यहाँ पे एस डब्ल्यू जेड की टीम यहाँ पे इजी चेस कर लिया था। लेकिन एन आई जी अगर यहाँ पे अगर आप नाइजीरिया की टीम का रिकॉर्ड्स देखते हैं तो पहला मुकाबला 86 का टारगेट इन्होंने दिया था, जो कि एन आई जी की टीम इस रन को जो है ना दोस्तों चेज कर लिए थे, पहला मुकाबला विन करा है। और वहीं अगर आप देखेंगे सेकंड मैच के बारे में दोस्तों तो यहाँ पे 72 का मात्र दोस्तों अगर आप देखेंगे तो 72 का ही टारगेट मिला था, सेकंड मैच में भी अगर आप देखेंगे दोस्तों तो एनआईजी की टीम ने काफ़ी बढ़िया तरीके से जीता है। देखो एनआईजी की जो टीम है ना काफ़ी मजबूत टीम है एज कंपेयर टू GAM की टीम, ठीक है ना। लेकिन ध्यान रखना एक चीज़ कि GAM की टीम भले ही दोस्तों पहला मुकाबला लॉस किया है, लेकिन दोस्तों ये भी टीम जीत सकता है। इनका पुराने रिकॉर्ड्स मैंने देखा है दोस्तों, काफ़ी मजबूत टीम है, मतलब आप बराबरी का ये मुकाबला आप कह सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे दोस्तों रिकॉर्ड्स की ओर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एनआईजी की टीम के बारे में ही बात कर लेते हैं, जो कि सबसे पहले अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे एडेमोला खेलते हुए नजर आने वाले हैं। ये जो प्लेयर है दोस्तों ये पहले मैच के अंदर ओपन करने के लिए आए थे, 38 रन स्कोर करा है, दूसरे मैच के अंदर 13 रन। ये दोनों ये दोस्तों ओपन करते हैं, दोनों मैच के अंदर ओपन करा है, दो मैच के अंदर टोटल 51 रन स्कोर कर चुका है। बैटिंग स्टाइल देखेंगे तो आरएचबी यानी कि राइट हैंड बैटिंग करते हुए दिखेंगे। सेम इनके साथ अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे सुलेमियन जो कि टीम के ये भी ओपन करते हैं, पहले मैच के अंदर 22 रन, दूसरे मैच के अंदर 7 रन स्कोर करा है, दो मैच के अंदर टोटल 29 रन बना चुके हैं। तो ये दोनों के दोनों खिलाड़ी टीम के ओपनर बैट्समैन है जी ए एन आई जी की टीम की तरफ से, और इन दोनों ओपनर बैट्समैन को अपने टीम के अंदर आपको ट्राई करना होगा। स्मिथ का रिकॉर्ड फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर चौदह रन स्कोर कराया, दूसरे मैच के अंदर सत्ताईस रन बनाए हैं। तो स्टार्टिंग के ये तीन प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये आपको विकेट कीपिंग में नजर आएंगे दोस्तों। बाकी यहाँ पे देखेंगे अखीरे का रिकॉर्ड दोस्तों, ये टीम के सेकंड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर एक रन, दूसरे मैच के अंदर दो रन। हालांकि टीम के टॉप ऑर्डर पे तो खेल रहे हैं, लेकिन बल्लेबाजी का फॉर्म देखोगे तो उतना बेटर इनका है नहीं, तो मैं कहूंगा फिलहाल आप इस मैच के अंदर इनको ड्रॉप करना। बाकी ईशा का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर तीन ओवर का बॉलिंग में एक विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। दूसरे मैच के अंदर इनको चार नंबर पे बैटिंग करने के लिए मौका मिला है, जहां पे दो रन स्कोर करा था, देख सकते हैं। और यहाँ पे चार ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाले थे। दो मैच के अंदर टोटल दो रन बना के दोस्तों यहाँ पे दो विकेट इन्होंने निकाल चुका है। बाकी थर्ड डाउन पे खेलते हुए दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट प्लेयर जो कि तीन रन पे आउट रहा था, आप इनको ड्रॉप करेंगे फिलहाल। बाकी पीटर रहो का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर चार ओवर का बॉलिंग में दो विकेट निकाले हैं, दूसरे मैच के अंदर भी चार ओवर का बॉलिंग में तीन विकेट निकाला है। दो मैच के अंदर टोटल अभी तक पांच विकेट निकाल चुका है, जो कि एनआईजी के टीम की तरफ से टीम के बहुत ही इंपॉर्टेंट गेंदबाज है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। और ये जो प्लेयर है ना दोस्तों, आपको स्टार्टिंग के पहला जो है ना पावर प्ले के दौरान भी दो ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और डेथ ओवर में भी दोस्तों आपको एक से दो ओवर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। ये चीज़ ध्यान रखना है आपको, बढ़िया गेंदबाजी है। बाकी यहाँ पे उशेनी का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों, दो मैच के अंदर तीन विकेट निकाला, लेफ्ट आर्म फास्टर गेंदबाज है, पहले मैच के अंदर एक विकेट, दूसरे मैच के अंदर दो विकेट। वहीं अगर आप देखेंगे इनके बारे में तो तीन ओवर का गेंदबाजी में पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर एक विकेट, दो मैच के अंदर टोटल दो विकेट निकाल चुका है, जो कि फास्टर गेंदबाज है। बाकी यहाँ पे नेक्स्ट प्लेयर, ये पहले मैच के अंदर एक विकेट निकाला चार ओवर का बॉलिंग में, दूसरे मैच के अंदर फ्लॉप रहा था, लेकिन गेंदबाजी ये भी दोस्तों बढ़िया कर लेते, टीम के कैप्टन भी, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। बाकी रिडवान, ये पहले मैच के अंदर फ्लॉप रहा था, दूसरे मैच के अंदर फ्लॉप रहा, लेकिन लेफ्ट आर्म फास्टर गेंदबाज है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। बाकी स्टार्टिंग ओवर पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पुरस्पर शनि और यहाँ पे दोस्तों पीटर रहो, ये दो गेंदबाज स्टार्टिंग ओवर पर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। पीटर रहो के बारे में मैंने आपको यहाँ पे बताया है, जो कि डेथ ओवर पर भी दो ओवर बॉलिंग करेंगे, जो कि आप देख सकते हैं।
बाकी ये भी दोस्तों डेथ ओवर बॉलर है। बाकी बेंचेस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों सेसन और यहाँ पे डेरन और यहाँ पे टीओ, ये कुछ प्लेयर्स है, टीओ मोहम्मद जो कि तीन प्लेयर जो कि आज आपको बेंचेस में नजर आएंगे एनआईजी की टीम की तरफ से। चलिए वहीं अगर आप देखेंगे गम्बिया का टीम का रिकॉर्ड्स तो यहाँ पे आपको जरजू जो कि टीम की ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट मैच के अंदर दो रन पे आउट रहा था, लेकिन चार ओवर का बॉलिंग करा था और एक विकेट निकाले हैं। Right hand batsman plus right arm faster गेंदबाज है, इंपॉर्टेंट गेंदबाज है दोस्तों, इनको ट्राई करेंगे हम लोग। बाकी यहाँ पे अगर आप देखेंगे शुएरो का रिकॉर्ड ओपन करेंगे, एक रन स्कोर करा है और एक ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाले भी हैं। ये भी टीम के ओपनर बैट्समैन है, दोनों के दोनों खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी मोहम्मद मंगा का रिकॉर्ड देखते हैं तो फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर इक्कीस रन स्कोर करा है, एक ओवर का बॉलिंग करा था, कोई विकेट नहीं मिला है इसमें। लेकिन अच्छी बात यह है कि टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, कम से कम एक से दो ओवर तक बॉलिंग इस मैच के अंदर भी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी अनिरु का रिकॉर्ड सेकेंड डाउन पे खेलेंगे, राइट हैंड का बैट्समैन दोस्तों, पांच रन उन्होंने बनाया हुआ लास्ट मैच के अंदर, चार ओवर का बॉलिंग में दो विकेट निकाला, right hand batsman plus right hand faster गेंदबाज है। और वहीं गब्रियल का रिकॉर्ड थर्ड डाउन पे खेलने के लिए आए थे, जीरो रन पे आउट रहा था। वो अगर टम्बा का रिकॉर्ड देखते हैं तो चार चार नंबर पे खेलने के लिए आए थे, तैंतालीस रन स्कोर करा है, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है। फ्रैंक चार नंबर पे खेलने के लिए आए थे, पांच नंबर पे खेलने के लिए आए थे, जीरो रन पे आउट था। नेक्स्ट प्लेयर बा का रिकॉर्ड दोस्तों ये देख सकते हैं, विकेट कीपिंग में नजर आएंगे, काफी लेट बैटिंग करते हैं, छह नंबर पे खेलने के लिए आए थे, आठ रन बनाए, आप इनको ड्रॉप करना है। बाकी यहाँ पे मोदू मोदू बंजंग का रिकॉर्ड ये पहले मैच के अंदर देखते हैं तो सात नंबर पे खेलने के लिए आए थे, दस रन स्कोर कराए, चार ओवर का बॉलिंग में एक विकेट निकाला है। लेफ्ट आर्म फास्टर गेंदबाज, यहाँ पे लेफ्ट आर्म फास्टर गेंदबाज और लेफ्ट हैंड बैटिंग भी करते हुए आपको दिखेंगे। पीटर आठ नंबर पे खेलने के लिए आए थे, इनका रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं, आप इनको इस मैच के अंदर अवॉइड कर सकते हो। मुशा नौ नंबर पे खेलेंगे, छह रन उन्होंने स्कोर कराया दोस्तों, चार ओवर का बॉलिंग किया है, कोई विकेट नहीं मिला है इसमें। अब देखो स्टार्टिंग ओवर पे देखोगे दोस्तों यहाँ पे मुशा और यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों एंड्रू एंड्रू जर्जो, ये दो प्लेयर है जो कि आज आपको स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। बाकी डेथ ओवर पे मुशा और यहाँ पे दोस्तों एंड्रू जर्जो, यही दो प्लेयर्स है जो कि आपको डेथ ओवर पे भी बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। यानी पावर प्ले के दौरान एक दो ओवर ये स्टार्टिंग में डालेंगे, एक से एक से तीन से चार ओवर तक कह सकते हैं आप। बाकी सोलह से लगभग बीस तक यही दो प्लेयर्स आपको इस मैच के अंदर ही बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। बेंचेस में दो खिलाड़ी है, जिसमें दोस्तों यहाँ पे यान मॉरन और यहाँ पे स्टेफन फिलिप्स, ये दो प्लेयर्स है जो कि आज आपको बेंचेस में नजर आएंगे जी ए यानी गम्बिया की टीम की तरफ से। बाकी ये दोनों ही टीमों का जो बैटिंग ऑर्डर देख रहे हो दोस्तों, लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को आपको मिल जाएंगे। तो इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग, प्लेयर्स का फॉर्म को देखते हुए प्लेयर्स को अपने टीम के अंदर आप ले सकते हैं। भाइयों एक टीम मैंने यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है, टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। यहाँ पे अश्मित आपके लिए बेस्ट रहने वाले हैं, टीम के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, चौदह रन स्कोर करा है और दूसरे मैच के अंदर सत्ताईस रन बनाए, दो मैच के अंदर टोटल इकतालीस रन स्कोर कर चुका है। तो ये ये खिलाड़ी सबसे लो सिलेक्शन अभी है इनका, लेकिन आप देख रहे हैं टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, इनको मैं ट्राई करूंगा। बाकी देखो गम्बिया की टीम की तरफ से ना इन दोनों का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है। जैसे कि अगर यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे एक बार एक मैं इनके बारे में फिर से आपको बता दूं, यहाँ पे उस्मान वाह, इनका सिलेक्शन हाई है, लेकिन छः नंबर पे खेलने के लिए आए थे, दस रन स्कोर करा, आठ रन स्कोर करा लास्ट मैच के अंदर, तो इनको मैं ड्रॉप करूंगा फिलहाल। बाकी यहाँ पे अगर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे फ्रैंक कैम्बेल का रिकॉर्ड, तो ये या जो ये पीटर कैम्बेल का रिकॉर्ड, तो ये जो प्लेयर है आठ नंबर पे खेलने के लिए थे, जीरो रन पे यहाँ आउट था। आप आप समझ सकते हैं कि ये दोनों खिलाड़ी को आप ड्रॉप कर सकते हो, बिल्कुल आप इनके साथ जा सकते हैं। बैटिंग में तीन बैट्समैन है, जिसमें से आई टम्बा को मैंने ट्राई किया हुआ है और एनआईजी की टीम की तरफ से दो खिलाड़ी है, इन दोनों का सिलेक्शन कम है, इनका सिलेक्शन खास करके देखोगे तो कम है, लेकिन ये भी अगर आप देखेंगे तो एनआईजी के टीम की तरफ से बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, अच्छा खेल रहे हैं, अभी ओपन करने के लिए आते हैं और दो मैच के अंदर उनतीस रन स्कोर कर चुका है, तो मैं इन तीनों को ट्राई करूंगा। और इनको ना लेने का रीजन मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, ये जो खिलाड़ी है थर्ड डाउन पे खेलने के लिए तो लास्ट मैच के अंदर तीन रन बनाया था। मैं इनको इस वजह से ड्रॉप कर रहा हूं दोस्तों क्योंकि इनसे बेटर खिलाड़ी यहाँ पे है, टीम के टॉप ऑर्डर पर भी खेलने के लिए आते हैं, तीन तीनों को मैं ट्राई करूंगा। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने चार ऑलराउंडर को लिया हुआ है, जिसमें से जीएम के टीम की तरफ से दो खिलाड़ी है और एनआईजी के टीम की तरफ से ये दो खिलाड़ी। टोटल जो चार प्लेयर है ये चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेंगे। बाकी बॉलिंग में तीन बॉलर, जिसमें से गम्बिया की टीम की तरफ से ये टीम के शानदार गेंदबाज है, एनआईजी की टीम की तरफ से ये भी दो खिलाड़ी है जो आपको चार चार ओवर बॉलिंग करते हुए इस मैच के अंदर दिख जाएंगे। बाकी टीम प्रीव्यू आप मेरा देख सकते हैं, कैप्टनसी के लिए मैं इन दोनों को फिलहाल ट्राई कर रहा हूं, लेकिन एक चीज ध्यान रखना दोस्तों, ये जो प्लेयर है जिस प्रकार ये खेल रहे हैं ओपन करते हैं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। मैं इनको इस वजह से ले रहा हूं, हालांकि ओपन अगर आप देखेंगे तो ये भी करने के लिए आते हैं, तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये भी खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हो। और मैं इनको अपने टीम के अंदर वाइस कैप्टनसी के लिए इसलिए ट्राई कर रहा हूँ, तीन से चार नंबर पर बैटिंग करेंगे और इनका चार ओवर बॉलिंग फिक्स रहता है। बाकी कुछ ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, सबसे ज़्यादा सिलेक्शन इनका है कैप्टनसी के लिए। रीजन मैं आपको बता दूं, पहले मैच के अंदर चार ओवर का बॉलिंग में दो विकेट निकाले थे और दूसरे मैच के अंदर चार ओवर का बॉलिंग में तीन विकेट निकाले हैं, तो उस हिसाब से देखोगे तो बैटिंग तो करेंगे नहीं, लेकिन अगर आप इनको लेना चाहेंगे सबसे सेफ कैप्टनसी में इनका नाम शामिल है, तो आप ट्राई कर सकते हो, सेफ कैप्टन जाना चाहते हैं तो। बाकी ये ये जो टीम है दोस्तों, मैंने सारे इन्फॉर्मेशन को डिस्कस करते हुए आपके सामने क्रिएट किया हुआ है। बाकी अगर आप एक दो प्लेयर चेंज करना चाहते हैं तो आपको मैंने सारे विकल्प दे, दे दिया है, आप चेंज कर सकते हो। बाकी दोस्तों वेट करना लाइनअप का, अगर एक दो प्लेयर चेंज अगर होता भी है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में फाइनल टीम आफ्टर टॉस, तो इसके लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना। बाकी दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी धमाकेदार इंफॉर्मेशन के साथ बहुत जल्द। शुक्रिया।